कुरुंतियों के नाम पॉलूस प्रेरित की दूसरी पत्री, दस्वा अध्याए मैं वही पॉलूस जो तुम्हारे सामने दीन हूँ, परंतु पीठ पीछे तुम्हारी और साहस करता हूँ, तुमको मसीह की नम्रता और कोमलता के कारण समझाता हूँ, मैं यह बिंती करता हूँ कि तुम्हारे सामने मुझे निर्भै होकर साहस करना न पड़े, जैसा मैं कितनों पर जो हमको शरीर के अनुसार चलने वाले समझते हैं, वीरता दिखाने का विचार करता हूँ, क्योंकि यदिपी हम शरीर में चलते फिरते हैं, तो भी शरीर के पूची बात को जो परमेश्वर की पहचान के विरोध में उठती हैं, खंडन करते हैं, और हर एक भावना को कैद करके मसी का आग्याकारी बना देते हैं, और तैयार रहते हैं, कि जब तुम्हारा आग्या मानना पूरा हो जाए, तो हर एक प्रकार के आग्या नम मानने का पल्टा लें, तुम इन्ही बातों को देखते हो, जो आखों के सामने हैं, यदि किसी का अपने पर यह भरोसा हो, कि मैं मसी का हूँ, तो वे यह भी जान ले, कि जैसा वे मसी का है, वैसे ही हम भी हैं, क्योंकि यदि मैं उस अधिकार के विश्य में और भी घमंड दिखाऊ जो प्रभू ने तुम्हारे बिगारने के लिए नहीं, पर बनाने के लिए हमें दिया है, तो लजित नहूंगा, यह मैं इसलिए कहता हूँ, कि पत्रियों के द्वारा तुम्हें डराने वाला ना ठैरो, क्योंकि कहते हैं कि उसकी पत्रियां तो गंभीर और प्रभावशा परन्तु जब देखते हैं तो वह देह का निर्बल और वक्तवे में हलका जान पड़ता है। परन्तु उसी सीमा तक जो परमेश्वर ने हमारे लिए ठैरा दी है। परन्तु हमें आशा है कि जियों जियों तुम्हारा विश्वास बढ़ता जाएगा तियों तियों हम अपनी सीमा की अनुसार तुम्हारे कारण और भी बढ़ते जाएंगे। कि हम तुम्हारे सीवानों से आगे बढ़कर सुसमचार सुनाएं और यह नहीं कि हम औरों की सीमा के भीतर बने बनाए कामों पर घमंड करें। परंतु जो घमंड करें, वह प्रभु पर घमंड करें। क्योंकि जो अपनी बढ़ाई करता है, वह नहीं, परंतु जिसकी बढ़ाई प्रभु करता है, वही ग्रहन किया जाता है।